हरिओम प्रिय दर्शकों, मैं हूं पंडित बलराम पांडे, हाजिर हूं 2023 मिथुन राशि का राशिफल लेके। वार्षिक राशिफल के बारे में हम जानने वाले हैं इस वीडियो में, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि वीडियो के लास्ट में हम वो उपाय जानने वाले हैं जिससे पूरा साल बेहतर रह सकता है। यदि कोई समस्याएं हैं वो भी दूर होके और पूरा साल बेहतर रहेगा। तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहें। तो दर्शकों, जानेंगे कि 2023 में मिथुन राशि के लोगों के लिए 2023 क्या लाने वाला है, 2023 कैसा बीतने वाला है, करियर के लिहाज से या व्यापार के लिहाज से या घर परिवार के लिहाज से या स्वास्थ्य के लिए कैसा साल रहेगा, स्टूडेंट के लिए 2023 मिथुन राशि वालों का कैसा रहेगा, तो पूरे साल का हाल हम जानेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं मिथुन राशि वालों के स्वभाव को। 2023 की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। 2023 हमेशा आपको तरक्की दे। 2023 में आप हमेशा आगे बढ़ते रहें। व्यापार के क्षेत्र में आपको बहुत सफलताएं मिलें और आपको यश, स्वास्थ्य और धन की वृद्धि हमेशा मिलती रहे। 2023 में भगवान की कृपा हमेशा आपके ऊपर बनी रहे और सभी बिगड़े हुए काम आपके बनते रहे। मिथुन राशि के जातक हमेशा सुंदर बोलने वाले होते हैं। मिथुन राशि के जातकों के वाणी से लोग प्रभावित होते हैं। आपकी वाणी से कोई बच नहीं पाता है। आप जो कहते हैं उससे झुठला पाना, उस बात को झुठला पाना लोगों के बस का नहीं होता है, क्योंकि आप इतने विश्वास के साथ कहते हैं कि लोग आपकी वाणी से प्रभावित हो जाते हैं। मिथुन राशि वाले देखने में बहुत सुंदर और आकर्षक होते हैं। मिथुन राशि के लोगों के अंदर तर्क शक्ति बहुत ज़बरदस्त होती है। अर्थात यदि आप किसी विषय में बोलना शुरू कर दें, आपको नॉलेज हो या ना हो, फिर भी आप इतनी चतुराई के साथ बोलते हैं कि लोग प्रभावित हुए बिना रह नहीं सकते हैं। मिथुन राशि वालों के अंदर ज़बरदस्त याददाश्त शक्ति भी होती है। तो अर्थात मिथुन राशि के लोग हमेशा बहुत प्रभावी व्यक्ति होते हैं। तो आइए जानते हैं कि मिथुन राशि के लोगों के लिए 2023 कैसा रहने वाला है। सबसे पहले बात करेंगे करियर की। 2023 करियर के लिहाज से मिथुन राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है। मिथुन राशि के लोगों के लिए 2023 करियर के लिहाज से अच्छा बीतने वाला है। 2023 के शुरुआती से ही, जनवरी से ही शनि देव आपके नवम भाग में गोचर करेंगे, जिसकी वजह से भाग्य आपके साथ रहेगा।
भाग्य साथ रहने के प्रभाव से आपको नए नए अवसर की प्राप्ति होगी। आप जो भी करियर के क्षेत्र में हैं, जो भी आप जॉब करते हैं या बिजनेस करते हैं, उसमें आपको सफलता मिलेगी, पदोन्नति मिलेगी, आपको अधिक से अधिक लाभ होगा और प्रमोशन भी होने के चांस मिल सकते हैं। परंतु आपको इस बात का ध्यान रखना है कि साल के मध्य मई जून के आसपास कुछ स्थितियां गड़बड़ा सकती हैं। कुछ लोगों के साथ यदि आप ऑफिस में काम करते हैं, जॉब करते हैं या बिजनेस करते हैं, तो आपको साल के मध्य में और उत्तरार्ध में कुछ समस्याएं हो सकती हैं। तो आपको पूर्वार्ध से ही जो भी काम करना हो तो उसे करना शुरू कर दे। खासकर यदि आप व्यापारी वर्ग से आते हैं या कोई नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं या कोई नई योजना आपने बनाई है और उसे शुरू करना चाहते हैं, तो साल के पूर्वार्ध में अर्थात आप जनवरी से ही करना शुरू कर दें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि मध्य के बाद, साल के मध्य के बाद, मई जून के बाद मौका बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा। तो पूर्वार्ध कहीं ना कहीं बेहतर रहेगा, परंतु उत्तरार्ध बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा। फिर भी आपको लास्ट के अंतर्गत पूरे साल का रिजल्ट देखा जाए तो आपको करियर के क्षेत्र से या बिजनेस के क्षेत्र से आप हैं तो दोनों तरफ आपको सफलता मिलती हुई दिखाई देगी। बात करें घर परिवार की, तो घर परिवार के लिहाज से 2023 मिथुन राशि वालों के लिए बहुत अच्छा बीतने वाला है। 2023 में घर में खुशी का माहौल रहेगा और 2023 में कोई मंगलिक कार्य होने के भी आसार हैं। 2023 में घर परिवार में एक दूसरे का लोग सपोर्ट करेंगे, एक दूसरे का ध्यान रखेंगे और 2023 में आपको कहीं धार्मिक यात्रा भी करने का मौका मिल सकता है। 2023 में कुछ मांगलिक कार्य होने के चांस हैं और 2023 में आपको संतान पक्ष से कुछ खुशखबरी मिल सकती है। संतान पक्ष से कोई नई अच्छी सुखद और प्रभावी आपको खुशखबरी मिल सकती है। और 2023 में यदि पहले 2022 या उसके पहले कोई समस्याएं थी परिवार में, मनमुटाव था, तो वो दूर होता हुआ दिखाई देगा। तो 2023 कहीं ना कहीं घर परिवार के मामले में कहा जाए तो बहुत अच्छा रहने वाला है। सभी समस्याएं, सभी मनमुटाव दूर होके 2023 में एक आप नई सफलताएं प्राप्त करेंगे और आपस में प्रेम व्यवहार अच्छा बना रहेगा। बात करें स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य के लिहाज से 2023 बेहतर रहने वाला है। 2023 में शनि देव के प्रभाव से, शनिदेव के गोचर से शनिदेव आपके रोग स्थान अर्थात आठवें घर को छोड़ के भाग्य स्थान में प्रवेश करने वाले हैं साल के पूर्वार्ध में अर्थात जनवरी में ही, जिसके प्रभाव से जो स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं थी वो दूर होती हुई दिखाई देंगी। यदि आप किसी स्वास्थ्य संबंधित कोई बीमारी से बहुत समय से जूझ रहे थे तो उसमें आपको लाभ होता हुआ दिखाई देगा और 2023 में स्वास्थ्य बेहतर रहने वाला है। परंतु राहु और केतु के गोचर के वजह से कुछ पेटजन्य तकलीफें हो सकती हैं, तो आपको अपने खान पान में संयम रखना चाहिए, बाहर की चीज़ों से बचना चाहिए, बाहर की चीज़ें कम खाएं, तेल वाली चीज़ें कम खाएं और ख़ासकर जो पैक चीज़ें होती हैं, पन्नी में बंद चीज़ें बाज़ार में मिलती हैं, उनसे बचने की आपको कोशिश करना चाहिए, जिससे आप अपने स्वास्थ्य को बेहतर बना सकें। क्योंकि जितनी भी तकलीफ़ें स्वास्थ्य से संबंधित होती हैं अक्सर वो खान पान की वजह से ही होती हैं, तो आपको विशेष रूप से अपने खान पान में ध्यान रखना चाहिए और हमेशा योग प्राणायाम, हम स्वस्थ रहें तो भी और यदि कुछ तकलीफ हो तो करना ही चाहिए। तो योग प्राणायाम हमें हमेशा करते रहना चाहिए जिससे स्वास्थ्य हमारा बेहतर रहे। यदि स्वास्थ्य हमारा बेहतर है तो सब कुछ बेहतर रहेगा। तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और पूरे 2023 को बहुत अच्छे ढंग से आप बिता सकेंगे। बात करें फाइनेंस की, 2023 फाइनेंस के लिए, पैसे के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। शनिदेव आपके भाग्य स्थान में गोचर करने के वजह से लगभग लगभग सभी समस्याओं को दूर करते हुए आपको धन की प्राप्ति करवाएंगे। शनिदेव के प्रभाव से आपको नई नई योजनाएं दिमाग में आएंगी, जिन्हें आप इनोवेट करके, जिन पे काम करके आप बहुत अच्छा धन कमा सकते हैं, धन अर्जित कर सकते हैं। परंतु इस बात का ध्यान रखना है कि शनिदेव कर्म के कारक हैं, तो आपको कर्म करने से पीछे नहीं हटना है, क्योंकि यदि आप कर्म करने से पीछे हटते हैं तो बने हुए काम बिगड़ने के चांस हो सकते हैं। क्योंकि शनिदेव को कर्म करना बहुत प्रिय होता है, न्याय के देवता हैं शनिदेव। तो आप यदि कर्म करते हैं, पूरे मन से, पूरे लगन से मेहनत करते हैं, तो 2023 में धन की स्थिति के हिसाब से, फाइनेंस की स्थिति के हिसाब से बहुत अच्छा साल बीतने वाला है। बात करें स्टूडेंट की, तो स्टूडेंट के लिए 2023 बहुत अच्छा रहने वाला है। थोड़ा सा पूर्वार्ध में कुछ समस्याएं, कुछ मन में शंकाएं हो सकती हैं, परंतु आपको लास्ट में परीक्षा के समय में रिजल्ट बहुत अच्छा मिलने वाला है। यदि आप कोई उच्च शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं या आप उच्च शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं तो उसमें आपको विशेष सफलता मिलेगी। या आप अपना पढ़ाई का समय पूरा कर चुके हैं या करने वाले हैं और आप कोई अपना करियर शुरू करना चाहते हैं तो करियर के लिहाज से भी 2023 बेहतर रहने वाला है। यदि आप कोशिश करेंगे, मेहनत करेंगे तो 2023 में आपको कोई नई जॉब या बिजनेस जो भी आप करना चाहते हैं तो आपकी इच्छाएं पूर्ति हो सकती हैं। 2023 स्टूडेंट के लिए, छात्रों के लिए विशेष लाभदायक रहेगा। परंतु आपको थोड़ा सा साल के पूर्वार्ध में मई अप्रैल के पहले कुछ मन में शंकाएं हो सकती हैं, तो उनसे बच के रहना है, अपने मन को स्थिर रखना है। इसके लिए आप ध्यान या मेडिटेशन आदि करना शुरू कर दें प्रारंभ से ही, तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो 2023 स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा फल देने वाला है। बात कर लेते हैं उपाय की। ऐसा उपाय जिसको करने से 2023 को आप बेहतर बना सकते हैं। 2023 वैसे भी अच्छा है, भाग्य कारक है, हर कार्य में आपको सफलता मिलेगी, परंतु ये उपाय करने से जो थोड़ी बहुत समस्याएं हैं वो भी दूर होके और विशेष सफलताएं आपको प्राप्त होंगी। आपको करना क्या है कि भगवान गणपति की आराधना करना है। भगवान गणपति की यदि नित्य पूजा कर सकें या भगवान गणपति को दुर्वा चढ़ा सकें या जो भी जितनी भी सेवा आप कर सकें, या ओम गंग गणपतये नमः भगवान गणपति का ये विशेष मंत्र है, इसका आप एक माला जप कर सकें या 11 बार 5 बार जितना भी आप कर सकें तो करें, और गाय को चारा खिलाएं, तो ये बहुत आपके लिए सफलता में चार चांद लगाने वाला है। तो 2023 में ये उपाय आप यदि आप करते रहते हैं तो जो भी छोटी मोटी समस्याएं होंगी वो भी दूर होके और पूरे जीवन का स्वर्णिम अवसर 2023 हो सकता है। तो दर्शकों, ये रहा मिथुन राशि वालों के लिए 2023 का राशिफल। यदि आप दैनिक राशिफल देखना चाहते हैं या मासिक राशिफल देखना चाहते हैं या धर्म से जुड़ी या ज्योतिष से जुड़ी और भी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल में विजिट करें। अभी के लिए बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।